नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज का वीडियो जो है बहुत ज़बरदस्त होने वाला है। अब वो क्यों भाई, आज हम आपको जब आप घर बना रहे हैं तो उसका कुछ स्टैंडर्ड साइज़ की हम बात करेंगे। मतलब यहाँ पे अगर आप देखेंगे खिड़की की साइज़ को लेकर के अलग अलग साइज़ है। ये थोड़ा बड़ा है, छोटा है, बड़ा है, फिर ये छोटा है, ये थोड़ा सा बड़ा है। भाई स्टैंडर्ड साइज़ खिड़की का क्या दे, और दरवाज़ा का भी जब भी कभी आप घर बनाते हैं तो उस घर में जब दरवाज़ा देंगे तो दरवाज़ा का स्टैंडर्ड साइज़ क्या देंगे, और साथ ही जो है रूम हो, बाथरूम हो, पार्किंग हो, सबका दरवाज़ा खिड़की का, और यहाँ तक कि, कि वेंटिलेशन का भी स्टैंडर्ड साइज़ क्या होना चाहिए, वो सब कुछ आपको इस वीडियो के लिए मिलेगा। चलते हैं और देखते हैं कि भाई यहाँ पे हमें क्या-क्या देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कि जब भी कभी आप घर बनाएंगे, सबसे पहले हम बात करते हैं पार्किंग गेट को लेकर के। जो है कार पार्किंग है यहाँ पे, उसका मिनिमम विड्थ जो रहेगा बारह फीट रहेगा उसका। यहाँ तो तीन कार पार्किंग का इसलिए ज़्यादा आपको बड़ा दिख रहा होगा, तो मिनिमम विड्थ आपका जो रहेगा बारह फीट का देना है। अब आगे बात करते हैं, पार्किंग गेट हो गया। जैसे ही घर का main entrance में घुसेंगे तो main entrance के दरवाज़ा का जो साइज़ की अगर बात करें तो ये आपका चार फीट का देना है। देखिए चार फीट का दे रहे तो याद रहे, और कम से कम यहाँ पे चार फीट एक इंची एक्स्ट्रा लेके चलिएगा, क्लियरेंस के हाफ इंची इधर और हाफ इंची इधर, तो चार फीट एक इंची है, चार फीट बाय सात फीट का, ठीक है ये गेट। हाँ, एक चीज़ तो बताना मैं भूल गया कि पार्किंग का जो है लिंटल लेवल कितना में देंगे। तो यहाँ पे देखिए क्या है कि पार्किंग जो हमेशा जो होता है ना, नॉर्मल घर के फ्लोर के लेवल से आपका एक फीट नीचे रहता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं, उसके हिसाब से ज़रा ध्यान दीजिएगा, अगर एक फीट नीचे है तो उसके हिसाब से आप कितना हो गया। ऐसे तो हम लोग जो है घर का लिंटल लेवल सात फीट में देते हैं, तो यहाँ आपको जो है आठ फीट हो जाएगा। एक सफिशिएंट है कोई भी गाड़ी घुसने के लिए। गाड़ी का हाइट, कोई भी कार का हाइट साढ़े पाँच से छः फीट तक ही रहता है, उससे ज़्यादा नहीं रहता आपका। आगे बढ़ते हैं हम यहाँ पे, तो ये हो गया आपका मेन गेट चार फीट बाय सात फीट का। अब देखिए मेन गेट से एंट्री किए, उसके बाद हम बताते हैं आपको बेडरूम का। बेडरूम का दरवाज़ा का जो गेट की अगर हम बात करें, ये ये रहेगा आपका आ, तीन फीट छः इंची। अभी हम बेडरूम में आ गए हैं, तीन फीट छः इंची बाय सात फीट का आपका बेडरूम के दरवाज़ा का गेट का साइज हो गया, ठीक है। और एक स्टैंडर्ड रूम की साइज की बात करें तो मिनिमम जो होता है आपका ये दस फीट बाय ग्यारह फीट का होता है रूम का साइज़। और इसकी खिड़की की बात कर लेते हैं। खिड़की का इसका विड्थ स्टैंडर्ड चार फीट छः इंची बाय हाइट चार फीट। और ये जो रहेगा आपका, ये डीपीसी फ्लोर लेवल से तीन फीट के हाइट में सील लेवल रहेगा खिड़की का। और ये सात फीट में है तो टोटल कितना हो गया, चार फीट ये और चार फीट छः इंची ये हो गया बेडरूम के खिड़की का आपका साइज। और बाथरूम की बात कर लेते हैं, यहाँ पे देखिए अटैच बाथरूम ये है, इसकी बात कर लेते हैं। इसमें आपका जो पीवीसी का डोर लगता है जो कि वाटरप्रूफ रहता है, तो इसकी अगर साइज़ की बात करें तो दो फीट दो फीट छः इंची बाय सात फीट का। याद रहे हर में हम जो है जैसे दो फीट छः इंची बोले ना, दो फीट सात इंची हम लेकर चले हैं, हाफ इंची इधर क्लियरेंस, हाफ इंची इधर क्लियरेंस, एक इंची हम क्लियरेंस लेकर चले हैं कि भाई दरवाज़ा को फिटिंग करने में कोई दिक्कतें ना होएगी। अब आगे बढ़ बढ़ते हैं। तो ये तो हो गया आपका बेडरूम का बता दिया मैंने और बाथरूम बता दिया। सेम बाथरूम में कॉमन अगर बाथरूम है उसका भी यही साइज़ का लेकर चलना है। और बाथरूम में अगर हम बात करें, अगर आप लोअर्स दे रहे हैं, ठीक है, लोअर्स दे रहे हैं तो इसका साइज दो फीट बाय दो फीट में रहेगा। और वही अगर वेंटिलेशन देंगे तो वेंटिलेशन का जो साइज रहेगा आपका एक फीट बाय एक फीट का रहेगा वेंटिलेशन का। ये बाथरूम की बात बता रहा हूँ। और एग्जॉस्ट जो रहेगा आप बाथरूम में अगर दे रहे हैं तो आठ इंच के देंगे। और हम किचन की बात कर लेते हैं तो किचन में जैसे हम, हाँ देखिए बाथरूम में तीन तरह के, अगर आप यहाँ पे तीन चीज़ देते हैं, दे सकते हैं। पहला, अगर लोअर्स दे रहे हैं तब तो आपको एग्जॉस्ट की ज़रूरत, वेंटिलेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, या वेंटिलेशन और एग्जॉस्ट दोनों काम कर लेगा। अगर आप लोअर्स नहीं दे रहे हैं तो यहाँ पे आपको देना पड़ेगा एक एग्जॉस्ट फैन लगाने के लिए, एग्जॉस्ट जो गोल वाला होता है। और दूसरा आपका जो है ये दूसरा आपका वेंटिलेशन देना पड़ेगा जो एक फीट बाय एक फीट करेगा। इस तरीके से गोल वाला आपका रहता है बाथरूम में, लेकिन वो नहीं दे रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है। अब आगे चलते हैं बेडरूम की तरफ, किचन की तरफ। तो किचन जब जाएंगे तो इसका भी दरवाज़ा का साइज तीन फीट छः इंची बाय सात फीट का रहेगा, ये ध्यान में रखिएगा। और इसमें अगर हम बात करें इसका और किचन के साइज़ का, इसका खिड़की जो है ना आपका तीन फीट बाय चार फीट का रहेगा हाइट में, तीन फीट चौड़ाई चार फीट हाइट। और यहाँ पे एक तो एग्जॉस्ट फैन लगाने के लिए जो आठ इंची का डाया का आपका एग्जॉस्ट फैन लगाने के लिए रहेगा, इसमें आप वेंटिलेशन भी दे सकते हैं। और किचन प्लेटफॉर्म की बात कर लेते हैं तो यहाँ से लेकर के इसका टॉप हाइट जो है तीन फीट रहेगा, पूरा फिनिशिंग के सब साथ बन जाएगा तब। और अगर हम इसके सिंक की बात करें तो अठारह इंची बाय चौबीस इंची साइज़ का इसका सिंक रहता है।
और इसकी विड्थ की बात करें, यहाँ से लेकर यहाँ तक का दो फीट का आपका रहेगा। तो यहाँ तक मैंने आपको बता दिया किसका, किचन का, बेडरूम का बता दिया। और कुछ बचा? हाँ, बेडरूम में एक और चीज़ जो है मैं बताना भूल गया हूँ। यहाँ पे जो आपको हमेशा जो देना है एग्जॉस्ट सॉरी वेंटिलेशन के लिए, तो यहाँ पे वेंटिलेशन के साइज़ की बात करें तो एक फीट बाय डेढ़ फीट का, मतलब एक फीट बाय एक फीट छः इंची का, हाइट में एक फीट, चौड़ाई में एक फीट छः इंची, ये आपका वेंटिलेशन होगी जिसमें जो है एम एस का जाली लगा सकते हैं आप। तो ये रहा आपका स्टैंडर्ड साइज़ दरवाज़ा। और तो यहाँ पे बेडरूम हो गया। अब आगे चलते हैं, किचन हो गया, बाथरूम हो गया, और अब चलते हैं पूजा रूम में। ठीक है, देखिए पूजा रूम का दरवाज़ा का साइज़ बड़ा देने की जरूरत नहीं है, ये भी आपका दो फीट छः इंची बाय सात फीट हाइट का पूजा रूम रहेगा। और इसे खिड़की की बात कर लेते हैं तो खिड़की जो रहेगा आपका, इसका भी तीन फीट बाय चार फीट का आपका साइज़ का खिड़की रहेगा। ये पूजा रूम का हो गया, ठीक है, जहाँ पे आपका मूर्ति उधर लगेगा। आगे हम बात कर लेते हैं, अब चलते हैं स्टोर रूम में चलते हैं। स्टोर रूम का भी साइज़ दो फीट छः इंची बाय सात फीट का रहेगा और इसमें जो आपका वेंटिलेशन सब देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। हाँ, थोड़ा एक खिड़की भी नहीं देने की ज़रूरत पड़ेगी स्टोर रूम में। स्टोर बस ऐसे पूरा पैक रहेगा, ओनली उसमें दरवाज़ा रहेगा। तो सारा चीज़ क्लियर हो गया होगा। Window तीन साइज़ का आ, मैंने यहाँ पे Window बता दिया, एक और दो साइज़ का, एक चार चार फीट छः इंची बाय चार फीट का, एक तीन फीट बाय चार फीट का। एक और जो है पार्किंग एरिया में थोड़ा सा Window का साइज़ आपको बड़ा रखना पड़ेगा, जितना बड़ा दे सकते हैं। जैसे यहाँ पे आपका जो है अगर हम बात करें इस खिड़की को लेकर के छः फीट बाय चार फीट का साइज़ का आपका खिड़की यहाँ पे दिया हुआ। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि भाई आप जो है जितना बड़ा आपका पार्किंग है उतना आप खिड़की बड़ा दे सकते हैं। और एक स्टेयरकेस के पास भी खिड़की रहता है, अगर खिड़की यहाँ नहीं दे सकते हैं तो वेंटिलेशन भी दे सकते हैं आप। तो यहाँ पे तीन फीट बाय चार फीट का आप यहाँ पे खिड़की दे सकते हैं स्टेयरकेस सीढ़ी के पास में, नहीं तो वेंटिलेशन भी थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा दे देंगे तो आपका काम चल जाएगा। तो ये रहा दोस्तों आपका, जब भी कभी आप अपने घर के लिए दरवाज़ा खिड़की देंगे उस समय जिस समय आप लेआउट देंगे, लेआउट के समय ही जो है आपको इन सब चीज़ों का ध्यान में लेकर चलना है, जिससे क्या है कि कोई भी तरह का गलतियाँ ना रह जाए। ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए ज़रूर इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।